हाय फ्रेंड, मैं मिथिलेश और डेली ट्रेनिंग टॉपिक्स में आप सभी को स्वागत है। आज देश के महापर्व 26 जनवरी के उपलक्ष्य में आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। जय हिंद, जय भारत। और भारतीय मूल के सभी श्रोताओं को हमारे तरफ से, हमारे चैनल के माध्यम से देश के तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस पे हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएँ। आज बहुत ही हर्षोल्लास और खुशी का दिन है कि आज हम सभी भारतीय आज आज़ादी के तिहत्तरवें साल में आज हम लोग गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। जो एक गणतंत्र दिवस जो ये स्वतंत्रता दिवस से भी यह बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि गणतंत्र दिवस की आज ही के दिन हमारा देश जो ब्रिटिश कानून था 1935 का जो ब्रिटिश अधिनियम था, उसे हटाकर आज ही के दिन 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हमारा स्वनिर्मित कानून व्यवस्था एवं संविधान लागू किया गया था। और हमारा देश एक स्वच्छंद और स्वराज की कदम की ओर पूरी तरह बढ़ते गया और जाकर पूर्ण रूप से हमारा स्वतंत्रता पंद्रह अगस्त तो कानून व्यवस्था हमारे देश में पूर्ण रूप से लागू हो गया और उसी कानून के तहत हमें हमारे देश में सरकार भी मिली। लेकिन क्या इतने दिनों से हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते आ रहे हैं और राष्ट्रीय पर्व है, हर साल की अपेक्षा हमारे देश में हर साल ये निरंतर मना मनता रहे, क्योंकि जो हमारे गुलामियों की बेड़ियों से जूझते आ रहे थे, ब्रिटिश सरकार की रूल एवं रेगुलेशन था जिसका अंत हुआ। हमारे देश में नौकरशाही और राजशाही था, उसका भी अंत हुआ, क्योंकि नौकर और राजशाह जितने भी थे वो ब्रिटिश वायसरायों के इशारे पे ही वो लोग काम करते थे और देश की निरीह जनता को, गरीब जनताओं के ऊपर वो लोग अत्याचार का दमन होता था, जिसका ख़त्म हुई। लेकिन देश में एक पूर्ण स्वतंत्रता मिली और वही स्वतंत्रता धीरे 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 आज हम तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में आज शामिल हैं। लेकिन कुछ समाज में स्वतंत्र दिवस तो मनाए जा रहे हैं, लेकिन आज हमारे समाज में बहुत सारे कुरीतियाँ, सामाजिक असमताएँ पूरी तरह से अपनी पैर फैला लिया है, जो हमारे समाज में आज विषमताएँ दिन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं। आज बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, नौकरशाही और अफसरशाही, नेताशाही इतना बढ़ चुका है कि आज हमारे देश में नेताओं का एक यही मनो मना स्थिति बनी हुई है कि हम आज जनताओं को अपने पैसे के बदौलत वोट कर खरीद कर हम जनताओं पे रूल कर सकते हैं। और वाकई में बहुत जगह हो भी रहा है, लगभग लगभग सभी जगह जो खेल है नेता और जनता की सिर्फ और सिर्फ एक बार ही दिखाई देती है वो चुनाव के समय। इसके बाद हमारे जो जनसेवक है, समाज सेवक हैं, जनता प्रतिनिधि हैं, वो कभी दिखाई नहीं देते हैं। और जिसका परिणाम है कि आज जो हमारा देश, हमारा समाज बद से बदतर स्थिति की ओर अग्रसर होते जा रहा है। बहुत से हमारे देश में जो सामाजिक और न्यायिक स्वतंत्रता के लिए आवाज़ भी उठाए हैं, जैसे हमारे पूर्व राष्ट्रपति doctor A P J Abdul Kalam, जिन्होंने देश में समृद्धि और सुख शांति के लिए उन्होंने मिशन विकसित देश का उन्होंने मिशन रखा और जिन्होंने उन्हें सपना भी था कि हमारा देश 2020 तक विकसित राष्ट्र बने और हमारे देश के हर नागरिकों और युवाओं को समुचित रोज़गार और जीवन यापन करने का तौर तरीका मिले। लेकिन वो सपने सपने ही रह गए और आज देश लोगों की, नौजवानों की, जनताओं की, किसानों की स्थिति बद से बदतर ही होती जा रही है। आज नौजवान रोज़गार के लिए स्व, स्वराज, स्वरोजगार के लिए दर दर भटक रहे हैं और हमारी जो ब्रिटिश शिक्षा प्रणाली थी, वही शिक्षा प्रणाली चलते आ रही है। लेकिन इस शिक्षा प्रणाली में हमें बदलाव की ज़रूरत है और स्वरोजगार स्वरोजगार सृजित करने के लिए जो शिक्षी पर, शिक्षा प्रणाली होनी चाहिए, उस तरह से शिक्षा प्रणाली की आवश्यकता है। आज दस, बीस, सौ वैकेंसी में आज करोड़ों, पाँच करोड़, दो करोड़ फॉर्म भरे जाते हैं, दस करोड़ फॉर्म भरे जाते हैं और मात्र वैकेंसी सौ, डेढ़ सौ होती है, जिसके पीछे होड़ लगी हुई है। तो हमारी जो रूलिंग सरकार है, जो हमारी सरकार है, उससे हमारी रिक्वेस्ट है कि इस पे जो हमारी सरकारें या नेताओं जो अपने चुनावी कंपेन में लोगों को बेरोज़गारी भत्ता, फ्री मोबाइल, फ्री लैपटॉप देने की जो वादा करते हैं, उन्हीं पैसों से वो सभी यूनिवर्सिटी में स्वरोजगार, सृजित रोज़गार के लिए उचित कार्य प्रणाली स्थापित करें, जिससे हर लोगों को रोज़गार मिले, जो नौजवानों को रोज़गार मिले और जो लैपटॉप और मोबाइल है वो स्वयं भी मोबाइल और लैपटॉप खरीद सकते हैं। तो इन्हीं सभी बातों के साथ फिर से गणतंत्र दिवस की आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएँ और जय हिंद, जय भारत। हमारे चैनल से जुड़े रहें और और भी इसी तरह के सामाजिक ज्वलंत मुद्दाओं पे मैं बात करूँगा। जय हिंद, जय भारत।